Hello student, I'm your social study faculty Annu Sharma. Today we are going to discuss the chapter number 2, the earliest human. इस चैप्टर में हम प्री हिस्ट्रिक मैन और उसके लाइफस्टाइल के बारे में पढ़ेंगे, आदि मानव और उनके लाइफस्टाइल के बारे में पढ़ेंगे और हम ये भी पढ़ेंगे कि कि किस तरीके से जो आदि मानव है, जो कि ही एक बंदर के आकार का था, बंदर के रूप में था, वो किस तरीके से ही फुल फ्लेज मैन में कन्वर्ट हुआ। जैसे कि आप पिक्चर में भी देख रहे हैं कि किस तरीके से एक अर्ली मैन की जर्नी जो है वो एपी लाइक क्रिएचर से वो फुल फ्लेज मैन में कन्वर्ट हुई। ये डिफरेंट डिफरेंट स्टेजेस जो मैन के इवोल्यूशन के हैं वो आप इसमें देख सकते हैं। सबसे पहले हम बात करते हैं स्टोन एज की, जिसे पाषाण युग भी कहा जाता है। Stone age was the time period in the history during which man widely use stone. Stone age ऐसा युग था, ऐसा समय था जब आदमी जो है वो बहुत बड़ी मात्रा में हर चीज़ के लिए पत्थरों का प्रयोग किया करता था। वो पत्थरों से ही अपने हथियार बनाता था, पत्थरों से ही ही अपने टूल्स बनाया करता था। This had happened about a million year ago when man started using tool made of stone. ये जो आ, आ, ये हज़ारों लाखों साल पहले हुआ करता था जब आदमी ही अपने औजारों के लिए पत्थरों का प्रयोग किया करता था। स्टोन एज को, पाषाण युग को बेसिकली तीन भागों में बांटा गया। दे इन्हें Paleolithical age, old stone age कहा जाता है। दूसरा Mesolithical age, middle stone age कहा जाता है और तीसरा न्यूलिथिकल एज यानी न्यू स्टोन एज कहा जाता है। तो बेसिकली यहाँ पे बोलने का मतलब ये है कि पाषाण युग को तीन भागों में बांट दिया गया उनके समय के अनुसार। एक को नाम दिया गया पैलियोलिथिक पैलियोलिथिक एज, दूसरे को नाम दिया गया मेसोलिथिक एज और तीसरे को नाम दिया गया नियोलिथिक एज। अब हम पढ़ते हैं पैलियोलिथिक एज के बारे में। इसे ओल्ड स्टोन एज भी कहा जाता है, जिसकी समय अवधि, टाइम पीरियड जो है वो फाइव लाख थाउजेंड फाइव लाख से टेन थाउजेंड बी सी ई की है। अब ये जो वर्ड है पैलियोलिथिक, ये बेसिकली ग्रीक शब्द से निकला हुआ है। यहाँ पर पैलियो का मतलब होता है ओल्ड और लिथोस का मतलब होता है स्टोन। तो पैलियोलिथिक का मतलब क्या हो गया? स्टोन Old stone, the word thereby the word thereby mean old stone, जिसका मतलब हो गया कि पुराना पत्थर। Paleolithic age was considered the longest of all the stone age. जो पैलियोलिथिक एज है, है उसे पाषाण युग का सबसे लंबा समय माना जाता है। It was divided into three periods, lower, middle and upper. Paleolithic age को तीन भागों में बांटा गया, लोअर, मिडल और upper age. The period are based on the depth at which the remain of the past have been found. कह रहे कि ये जो समय है वो इस बा पास्ट के पास में मिले हुए सबूतों के आधार पर इन समय को, इन पीरियड्स को बांटा गया। This was the age when the man use stone tool और stone tools which were rough and unfinished. कहते हैं कि ये जो समय था, ये वो समय था जब इंसान अपने औजारों को, जो उनके औजार हुआ करते थे वो पत्थर के हुआ करते थे और बहुत रफ होते थे और अनफर्नि अनफिनिश्ड होते थे। Paleolithic age human were found sorry human were food gather and hunter. कह रहे कि पैलियोलिथिक एज में जो मानव हुआ करता था वो फूड गैदरर होता था और हंटर होता था, यानी खाने को इकट्ठा करने वाला होता था और शिकारी हुआ करता था। अर्ली ओल्ड स्टोन एज और लोअर पैलियोलिथिक एज, इसकी बात करते हैं हम। कह रहे कि इस दौरान during the lower Paleolithic age the climate was very cold and most part of the earth were covered with ice. कह रहे हैं कि अर्ली ओल्ड स्टोन एज जो था उस समय का जो मौसम हुआ करता तो बहुत ठंड होती थी और जो अर्थ है, है उसका अधिकतर जो भाग था वो बर्फ़ से ढका हुआ था, इसीलिए इसे आइस एज भी कहा जाता है और, और पैलिस्टोनिस पीरियड भी कहा जाता है। The oldest tool used by human were simple stone choppers and hand axes. उस समय है जो हथियार मानव ह्यूमन यूज़ करते थे वो बहुत साधारण होते थे, पत्थरों के बने हुए होते थे या फिर हाथ की बनाई हुई लक कुल्हाड़ी हुआ करती थी। Stone tools of this period were made by chipping the stone off to form a sharp edge to cut और chip off tree and animals. इसमें कहा गया जो स्टोन टूल्स हुआ करते थे यानी जो पत्थरों के औजार हुआ करते थे वो बहुत ही साधारण हुआ करते थे और हर पत्थरों को तोड़कर और उन्हें नुकीला बनाकर हर उन्हें औजार के रूप में यूज़ किया जाता था ताकि वो पेड़ों को काट सकें और, और जानवरों का शिकार कर सकें।
जो अर्ली स्टोन एज के जो अवशेष मिले हैं वो नर्मदा वैली में, नर्मदा वैली के पास मध्य प्रदेश में, सोन वैली के पास पंजाब, बलान वैली ही में मिर्ज़ापुर यूपी में इनके अवशेष देखने को मिले हैं। अगर हम बात करते हैं मिडल ओल्ड स्टोन एज की, जिसे हम मिडल पैलियोलिथिक एज भी कहते हैं, तो इस पीरियड में जो ह्यूमन था वो फ्लेक ट्रेडिशन था। Some of home implement such as needle have been found. इस एज में ये माना जाता है कि ही uh, इंसान ने नीडल यानी सुई नुमा जैसे सुई नुमा आकार की किसी औजार का आविष्कार कर लिया था। ऐसा इसलिए कहा जाता था, कहा गया क्योंकि जहाँ पे भी ही मिडिल मिडिल ओल्ड स्टोन के अवशेष मिले वहाँ पर हर जानवरों की जा, जानवरों की खाल और फर देखने को मिले। मिडिल स्टोन एज के जो अवशेष हैं वो आ, इंडिया में नर्मदा वैली के पास मिले, bank of river Luni in Rajasthan, और दूसरा राजस्थान में लूनी नदी के किनारे मिले। अगर हम अपर ओल्ड स्टोन एज की बात करें या अपर पैलियोलिथिक एज की बात करें, during the vast period of upper Palaeolithic age the climate change very often. कह रहे हैं कि अपर पैलियोलिथिक एज के टाइम पर जो मौसम था, क्लाइमेट था, बहुत तेज़ी से बदला। Last phase of the ice age coincided stone tools of the period, blades and a bur and a burins required a higher level of skill to make them. कह रहे कि क्लाइमेट चेंज हुआ तो जो टूल थे, जो स्टोन के जो पत्थरों के जो औजार थे, उनमें भी उनमें भी उनका भी क्या किया गया, आविष्कार किया गया, उन्हें भी उन्हें और भी विकसित किया गया, हाँ उन्हें और पैना किया गया और नुकीला किया गया और टाइम टू टाइम उन्हें डेवलप किया गया। This period also witness the first man made shelter. ये जो पीरियड था इसने इसने विटनेस किया पहला मैन मेड शेल्टर को, यानी पहला हाँ, इंसानों द्वारा बनाया गया आवास को इसी एज में ही विटनेस किया गया था, देखा गया था। अगर हम बात करें life of life of Paleolithic man की, कि, कि कैसा जीवन था पैलियोलिथिक मैन का, यानी अर्ली मैन का। The prehistoric man lived in a subcontinent as early as two million year ago. कह रहे हैं कि जो जो आदि मानव थे, ये माना जाता है कि ये दो ये दो मिलियन ईयर एगो पहले ये सर इस धरती पर रहा करते थे। People of this period used to stay in a cave and rock shelter. उस समय के जो लोग थे, यानी 200 मिलियन हन पहले के जो लोग थे, ये माना जाता है कि वो कहाँ रहते थे, गुफाओं में रहते थे या पत्थरों के ही बने हुए आवासों में रहा करते थे, घरों में रहा करते थे। घर तो नहीं होते थे लेकिन गुफाओं में, पत्थरों के गुफाओं में रहा करते थे। वो घुमंतु हुआ करते थे इधर उधर और खाने की तलाश में, आवास की तलाश में, इधर उधर घूमते रहते थे, इसलिए उन्हें हंटर गैदर भी कहा जाता था। People did not know how to produce food. उन्हें उस समय के लोगों को नहीं, ये नहीं पता था कि खाना किस तरीके से बनाया जाता है, इसलिए वो क्या करते थे, वो जंगली जानवरों का शिकार किया करते थे, पक्षियों का, मछली का और और दूसरे और फल फल सब्जियों का क्या क्या करते थे, इकट्ठा किया, फल सब्जियों को इकट्ठा किया करते थे, जैसे ही नट्स हो गए, सीड्स हो गए, रूट्स हो गए, फ्रूट हो गए, इन सबको क्या किया करते थे, इकट्ठा करके रखा करते थे और इसीलिए इन्हें हंटर गैदर कहा जाता है। आगे चलते हैं, नेक्स्ट टॉपिक है आपका, next topic, to protect themselves from adverse climate To protect themselves from adverse climatic condition, they use bark or leaf from tree or a skin of animal to cover their body. अपने आप को मौसम से बचाने के लिए, क्लाइमेटिक कंडीशन से बचाने के लिए वो क्या करते थे, वो पत्तों वो पत्तों और पेड़ों की छालों का प्रयोग करते थे अपने बॉडी को ढकने के लिए। Hunter gatherers also learn to understand the behavior of animals so that they might be so that uh, so that they might be physically weak. जो हंटर गैदर थे हे उन्हें धीरे धीरे ये समझ आया कि एनिमल्स का बिहेवियर कैसा होता है, है उन्हें ये समझ आया कि भाई वो क्या है, उनसे वीक है। है when it was difficult to fetch the food for, from a vast tropical land and having myriad, uh, myriad plant with their ability to think that and remember which they developed gradually, the prehistoric man hunted and gathered food from the plant and animal to survive. जैसे जैसे उन्हें एनिमल्स के बिहेवियर बिहेवियर का पता चलता गया, हाँ उन्हें ये पता चलता गया कि भाई हम कि हम किसी तरीके से उनसे क्या है फिज़िकली वीक हैं, हैं उन्होंने अपने उन उनकी सोचने की शक्ति क्या होती गई, डेवलप होती गई। ही जैसे जैसे उनकी सोचने की शक्ति डेवलप होती गई, उन्होंने ही फूड जो फूड है प्लांट और एनिमल से ये फूड जो है वो इकट्ठा करना शुरू कर दिया अपने आप को सर्वाइव करने के लिए। According to that they shift from one one place to another, और इसीलिए वो एक प्लेस से दूसरे प्लेस घूमते रहते थे। In due course they also learn to use animal skin, stone, plant leaves etcetera. हाँ, इस तरीके से ही उन्होंने एनिमल स्किन, स्टोन और प्लांट लीव्स को इकट्ठा करना शुरू कर दिया।
Of their own favour. The discovery of fire was another great event in the history of man. और इसके बाद जो आग का, आग की खोज थी वो हिस, वो इंसान के इतिहास के सबसे बड़ा इवेंट के रूप में जाने जाने लगा। ओके, थैंक यू गाइस, आज के लिए बस इतना ही। आगे हम नेक्स्ट वीडियो में कंटिन्यू करेंगे। Thank you.